यह सारी बातें पिछले देव दस्टक से लगातार चलते हैं। हर फ़र्म में चली है। ऐसा नहीं है कि कोई अब आरे के बाद में। खार ने कहा है। और हर एक को लगा है कि अब समय आगाया हो जाए। अब समय आगाया है। यह ठीक है। फुर्स्टु पामा कोई इधर सकते हैं। अधर नहीं होता है। यह समाच जीवन परिवर्तर सीन होता है। आज के समय हमें जो ठीक लगा चलो चले आगे सुधार करेंगे। नई चीजों को जोड़ेंगे। यही तो आप प्रगति का रास्ता होता है। रुकावटे डाले से प्रगति कहां होती है। और इसलिए है। लेकिन मैं हरान हूँ, अचानक यूटन ले लिया भे। ऐसा क्यों किया। ठीक है। आप आंदोलन के मुद्दों को ले करके इस सरकार को घेर लेते हैं। लेकिन साथ-साथ किसानों को भी कहते हैं कि भाई, बढ़ना बहुत जरूरी है, बहुत साल हो गए, अ अच्छा है, आदर्निय डॉक्टर मनमौन सिंग की हमवजूद है, मैं उनी का एक कोट आज बोट पढ़ना चाहता हूँ, हो सकता है, जो यूटन कर रहे हैं, वो मेरी बात माने या न माने, मनमौन सिंग जी की तुबात जुरूर मानेंगे। किसान को उपज बेचने की आजहादी दिलाने, भारत को एक क्रिशी बजार दिलाने की शमन में अपना इरादा व्यक्त किया था, और वो कामन कर रहे हैं, और मुझे आप लोगों को घर्व होना चाहिए, देखे, मनमौन सिंग जी ने कहा था, वो मोधी को करना पढ़ रहा सुधार करते ही करते हैं, हम कोई स्टेटिक अवस्ता में जीने वाले लोग ठोड़े हैं जी, जब अच्छे सुधाव आते हैं तो अच्छे सुधार भी आते हैं, और सरकार भी अच्छे सुधावों को, और सिरम हमारी नहीं, हर सरकार नहीं, अच्छे सुधावों को सुध स्कार्गी यहीता लोगतनंतर की परंपरा और इसलिए अले के लिए अच्छे इसुजाव के साथ अच्य सुधाव की त्यारी के साथ हम सब आफ़े बढ़ना चाहिए कि अनुमंतर देता हूं आईए हम देश को आगे ले जाने के लिए क्रिशिक शित्र की समस्याओं का समाधान करने के लिए आंदोलन कारियों को समझाते विए हमने देश को आगे ले जाना होगा हो सकता है कि साथ आज नहीं तो कल जो भी यहां होगा किसी ने किसी को यह काम करना ही पड़ेगा आज मैंने किया है गालिया मेरे खाते में जाने दो लेकिन इस अच्छा करने में आप जूड़ जाओ बुरा हो मेरे खाते में अच्छा हो आपके खाते में आओ मिलकर के चले और मैं लगातार हमारे कृषिम मंत्री जी लगाता किसानों से बात्चीत कर रहे हैं लगातार मिटिंग ये हो रही हैं और अभी तक कोई कोई तनाव पैदा नहीं हुआ है एक दूसरे की बात को समझने का समझाने का प्रयास चल रहा है और हम लगातार आंदोलन से जुड़े लोगों से प्राक्षना करते हैं कि आप आंदोलन करना आपका हक है लेकिन इस प्रकार से बुजूर्ग लोग वहां बैठे हैं ये ठीक नहीं है आप उनको सब को ले जाएए आप आंदोलन को खत्मक कीजिए आगे बढ़ने के लिए मिल बैटन की चच्चा करेंगे रास्ता खुले है ये सब हमने कहा है मैं आज भी इस सदन से माधन से भी निमतन देता हूँ आदरने सभापती जी ये बात मिश्चित है हमारी खेती को खुशाल बनाने के लिए फैसले लेने का ये समय है ये समय को हमने गवा नहीं देना चाहिए हमें आगे बढ़ना चाहिए देश को पीछे नहीं ले जाना चाहिए कि पक्षषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषष मैं विश्वान दिलाता हूं कि मंडिया अधिक आधुनिक बने अधिक प्रतिश्पर्दी होगी इस दान बेजेट में भी उसके लिए हमने प्रावधान किया है इतना ही नहीं एमेसपी है, एमेसपी था, एमेसपी रहेगा इस सदन की पवित्रदा समझे हम जिनाच्री करोड से अधिक लोगों को सस्ते में राशन दिया जाता है वो भी कंटीनू रहेगा इसलिए महरबानी करके भ्रह्म भलाने के काम में हम न चुड़े क्योंकि हमको देश ने एक दिशिष्ट जिम्मेबारी दिये है किसानों की आय बढ़ाने के जो दूसरे उपा है उन पर भी हमें बल देने की जरूर्द है आबादी बढ़ रही है परिवार के अंदर सदस्यों के संख्या बढ़ रही है जमीन के टुकड़े शोटे होते जा रहे है ऐसी स्थिति में हमें कुछ न को जैसा करना ही होगा ताकि किसानी पर बोज कम हो और हमारे किसान के परिवार के लोग भी रोजी रोटी कमाने के लिए उनके लिए हम और अवसर उपलब दखराते के लिए भारत की ताकत ऐसी समस्याओं के समाधान करने की और नए रास्ते खोजने की रही है आगे भी खुलेंगे लेकिन कुछ लोग हैं जो भारत अस्थीर रहे अशांत रहे इसे लगातार कोशिश से कर रहे हमें इन लोगों को जानना होगा हम यह न भूले कि पंजाब के साथ क्य जब बटबारा हुआ सबसे ज्यादा भूगतना पड़ा पंजाब को जब 84 के दंगे हुए सबसे ज्यादा आंसू बहे पंजाब के सबसे ज्यादा दर्दनाग गटनाओं का शिकार होना पड़ा पंजाब को जो जम्र कश्मीर में हुआ निर्दोशों को मौत के घाट उता रहा आए दिन बंबंदुग और गोलियों का कारोबार चलता रहा ये सारी चीजों ने देश को किसे ने किसी रूप में बहुत नुक्षान किया है इसके पीछे कौन ताकत है हर समय हर सरकारों ने इसको देखा है जाना है परखा है और इसलिए हमें उस जज़वे से इन सारी स मस्याओं के सबाधान के लिए हम तेजी से आगे बढ़े हैं और हम यह न भूलें कि कुछ लोग हमारे खास करके पंजाब के खास करें कि सिख भाई जो दिमाग में गलत चीजें भरने में लगे हैं ये देश और सिख के लिए गर्व करता है कि देश के लिए क्या कुछ नहीं किया है उनका जीतना हम आदर करें उतना कम है गुरुवां की महान प्रमपरा और मेरा भागे रहा है मुझे पंजाब की रोटी खाने का उसर मिला है में जिन्द्गी मेने बहुत महत्वपन वर्ष पंजाब में बिता है इसलिए मुझे कि लोग बोलते हैं उनको गुम्रा करने के जो लोग प्रयास करते हैं इससे कभी देश का भला नहीं होगा और इसलिए हमें इन दिशा में चिंता करने के आवश्यक्ता है अधानियस अभापति महोड़ा है हम लोग कुछ सब्दों से बड़े परिचित है स्रम जीवी बुद्धी जीवी यह सारे शब्दों से परिचित है लेकिन मैं देख रहा हूँ कि पिछले कुछ समय से इस देश में एक नई जमात पैदा हुई है एक नई बिरादरी सामने आई है और वो है आंदोलन जीवी यह जमात आप देखोगे वकीलों का अंदोलन है वो नहां नजर आएंगे स्टूडन का अंदोलन है वो बाद अजर आएंगे मज़ुर्द का अंदोलन है वो महां नजर आएंगे कभी परदे के पीछे कभी परदे के आँगे एक पूरी टोली है जी यह वो आंदोलन जीवी है वो आंदोलन के बिना जी नहीं सकते हैं और आंदोलन के से जीने के लिए रास्ते खोदते रहते हैं हमें ऐसे लोगों को पहचानना होगा कि वो जो सब जगावे पहुंच करके और बड़ा आइडियोलोजिकल स्टैन दे देते हैं गुम रहा कर देते हैं नहीं नहीं तरीके ढूनों बता देते हैं देश आंदोलन जीवी लोगों से बचें इसके लिए हम सब को ऐसे लोगों को पहचानने की बहुत आवश्यक्ता है यह सारे आंदोलन जीवी पर जीवी होते हैं